नमस्कार देवियों और सज्जनों, आज हम बनाएंगे सुपर हेल्दी fibers और विटामिन से भरपूर गुजराती मशहूर नाश्ता। सिर्फ तीस रुपए में पूरे परिवार के लिए टेस्टी, हेल्दी और डिलीशियस नाश्ता बनाएंगे। छोटी मोटी भूख के लिए Gujarati muthiya बनाएंगे। हेल्दी कलिंगर के छिलके से सॉफ्ट और हेल्दी muthiya बनाएंगे। वाटरमेलन की स्किन को हमने छीलकर निकाल दिया है। अब इस फाइबर से भरपूर हेल्दी कलिंगर के हिस्से को हम कद्दूकस कर लेंगे, ग्रेट कर लेंगे। ऐसा कहा जाता है कि वाटरमेलन का लाल या गुलाबी हिस्से से भी ज़्यादा हेल्दी कलिंगर के छिलके का वो सफ़ेद हिस्सा है जिसको हम फेंक देते हैं। वाटरमेलन को हमने ग्रेट कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है। इस जूस को हम छान कर निकाल देंगे। हल्का सा दबाकर जूस को निकाल देंगे। अगर ज़रूरत पड़ी तो मिश्रण में ऐड करेंगे, वरना नमक और नींबू डालकर पी जाएंगे। मेथी को हमने फाइनली चॉप कर लिया है, उसे ऐड करेंगे। करीब एक cup मेथी ली है। आधा कप हरा धनिया डालेंगे, बारीक कटा हुआ। मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे। तड़का तैयार करेंगे। दो टेबलस्पून मूंगफली के तेल को अच्छी तरह से गरम कर लिया है। जीरा ऐड करेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट ऐड करेंगे जो हमने बनाकर रखी थी। आधा टीस्पून हींग डालेंगे। हल्दी पाउडर आधा टीस्पून, सफ़ेद तिल ऐड करेंगे और फिर से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। मिश्रण में डाल देंगे। एक cup makke ka दरदरा aata डालेंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे। नमक डालेंगे स्वादानुसार। इमली का पल्प डालेंगे हल्के से खट्टेपन के लिए। आधे कप से थोड़ा सा कम makke ka aata डालेंगे। आप लेमन जूस भी ऐड कर सकते हो। एक चौथाई cup suji डालेंगे। अगर हमने कलिंगर के जूस को निकाला नहीं होता तो आटा ज़्यादा ऐड करना पड़ता। सिर्फ दो चुटकी बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। मुझे मिश्रण हल्का सा ड्राई चाहिए। और एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे और नरम आटा तैयार करेंगे।
अब इस नरम मिश्रण से हम Gujarati muthiya तैयार करेंगे। इस छलनी को और अपने हाथों को oil से ग्रीस कर लिया है। वैसे तो आप अपना मनपसंद कोई भी शेप दे सकते हो, मगर गुजराती मुठिए का ये ऑथेंटिक शेप है। कलिंगर के छिलके से बने इस Gujarati muthiya को हम भाप में पकाएंगे। हमारा पानी गर्म हो चुका है। मुठिए की छलनी को रखेंगे, कवर करेंगे और भाप में पकाएंगे। करीब 20 मिनट लगेंगे। 20 मिनट के बाद आइए चेक करते हैं। हमारी टूथपिक बिल्कुल साफ है। टेस्टी और हेल्दी कलिंगर के muthiya तैयार है। इस muthiya को हम ठंडा करेंगे और ठंडा होने के बाद मूंगफली के तेल के साथ और लहसुन की चटनी के साथ सर्व करेंगे। आप चाहो तो इस muthiya को स्लाइस करके उसे सेलो फ्राई करके भी सर्व कर सकते हो, मगर मैं ऐसे ही मूंगफली के तेल के साथ खाना पसंद करूंगा। आप इस healthy muthiya को ज़रूर ट्राई करें और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर करें। आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे, तंदुरुस्त रहे। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।